अनुज पुत्र उधिश्चिर के दोद को उपस्थित किया जाए जो आग्या महराज अ88 अवबगा शचित किया जाए जाल्रुब्ण ठाटूद अवबगाज जाए पीज़न से तो पोस्थित किया जए ठाकि खूतूबगाए जाए जब को उखित बाल्रशुण तो तेकर ह Protestant अीज़न इंसीर्वर sucking Ore Rachel personnए महाराज की जय हो राजन आप देरगाई हो आपकी प्रजा सुखी और सुरक्षित रहे हे राजन पंचाल का ये राजपुरोहित आपकी सेवा में आपके अनुजपुत्र इंद्रप्रस्ट के समराथ युधिष्ठिर का प्रणाम और संदेश लाया है यहां से लाटकर प्रिय अनुजपुत्र युधिष्ठिर को मेरा आशिरवाद दीजिएगा और अब ये बताईए कि आप ऐसा कौन सा संदेश लेकर आए हैं जिसे प्रिय युधिष्ठिर स्वायम ही आकर हमसे नहीं कह सकता था उन्होंने आपके चरण स्पर्ष के लिए आने की आज्या ही मांगी है नरेश और कहलवाया है कि पन के अनुसार बारह वर्षों का वनवास और एक वर्ष का आज्यातवास वे पूरा कर चुके हैं अब यदि उनके जेष्ठ पिताश्री आज्या दें तो आकर वे आश्यरवात के साथ अपना राज्मुकुट भी ले जाएं कैसा राज्मुकुट प्रोहित उनके अज्यातवास को स्वय मैंने विराट में भंग कर दिया था और उसी के आनंद में युधार गया था जाकर उनसे कह दो कि पंड के अनुसार उन्हें हमारे कहें बिना ही बाड़े बरस के बन्वास को स्वीकार करने ना चाहिए था पंडवों को दूत भेशते लाज तक नहीं आई मेरे लिए क्या अग्या है राजन मुझे विचार करने दीजिए कि मैं अपने प्रियानुजपुत्र युधिष्ठिर के लिए अपने आशिरवात की अतिरिक्त और क्या भेजू अग्यात्वास के विशय में कुछ छूल जहने हैं कुछ गणित चास्त्री ये कहते हैं कि विराट युद्ध से पहले अग्यात्वास समाप्त हो गया था और कुछ गणित चास्त्री ये कहते हैं कि समाप्त नहीं हुआ था गंगा पुत्र भीश्प और कुलगुरु क्रिपाचारी क्या कहते हैं तुम होते कौन है प्रश्ण करने वाले तुम केवल दूथ हो और प्रश्ण करना दूथ की मर्यादा नहीं है जो आयू और ज्ञान दोनों ही में तुम से बड़ा हो उसे तुम कहकर संबोधित करना भरत त्वंश के छोटों के मर्यादा नहीं है पुत्र दुर्योधन किसी दूद का अपमान करना किसी युवराज को शोबा नहीं देता और कोई जब पिता से कुछ कह रहा हो तो पुत्र का बीच में बोल पढ़ना पुत्र की असब्हतासित दिलता है इसलिए स्थान ग्रहन करो सब्ध्यता धरोहर में नहीं मिलती गंगापुत्र आप बड़े भग्यशाली है राजप्रोहित कि आप एक ब्रह्मन भी हैं और दूद भी यदी नहोते तो युवराज दुर्योजन का यूँ अपमान करने पर दंड़ पाते चाहिए और चाकर समराज युदिश्ण से कहिए कि वो अभी बारा परस के वनवास पर चला जाए उसके समाप्ति के पस्चात देखा जाएगा कि यह बड़े आश्चरी का विशह राजन कि आपकी राजसभा में केवल आप ही नहीं बोलते शेश सभी लोगों को बोलने का अधिकार है मैं इंद्र प्रस्थ नरेश युदिश्टिर की ओर से ये वचन देता हूं कि यदि गंगा पुत्र भीश्म आचारिय द्रोन क्रिपाचारिय महत्मा विदुर इन में से कोई एक भी ये कह दे कि विराट युद्ध में अर्जुन और दुर्योधन का सामना होने से पहले उन का अज्यात्वास समाप्त नहीं हुआ था तो पांडव बारा वश्ट का वनवास फिर स्विकार करेंगे कुल्गुरु कृपाचारिय कि आपके उत्तर पर इसका आधार है कि शांती रहेगी या युद्ध होगा कि चंद्र और सौर दोनों की गणाएं ये कहती है कि पांडवों का ग्यात्वास विराठ युद्ध में युवराज और कुंति पुत्र अर्जुन का सामना होने से पहले ही समाप्त हो चुका था कुल गुरू कि जिस थाली में खाते होसी में छेद मत करो कि चंद्र और सौर गणनाय कुछ भी कहती हो परन्तु मैं गांध हरी पुत्र दुर्योधन ये कहता हूं कि पांडवों का ज्यात्वास भंग हो चुका था और जो मैं कहता हूं वही सत्य है है तो क्या मैं महाराज वैंच में उनके संदेश के उत्तर में हस्टिणा पुर का यही सत्या सत्य ले जाऊं महाराज नहीं नहीं कि आप में यहुद्हिस्ठिर से कहिएगा कि मैं शिग रही अपने किसी दूद त्वारा अपना प्रस्ताव भेचुआ है महाब हाला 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 झाल झाल